स्तनपान कराने की क्रॉस क्रेडल स्थिति पर spoken tutorial में आपका स्वागत है। इस ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे माँ और शिशु के लिए स्तनपान की सही स्थिति चुनना, स्तनपान से पहले माँ की तैयारी और क्रॉस क्रेडल स्थिति करने की संपूर्ण क्रियाविधि। तो चलिए शुरू करते हैं। दुनिया भर में माएँ अपने शिशुओं को विभिन्न प्रकार की स्थितियों में स्तनपान कराती है। एक माँ और उसके शिशु के लिए स्तनपान कराने की सबसे अच्छी स्थिति वो होती है जिसमें माँ और शिशु दोनों के लिए स्तनपान शुरू से अंत तक आरामदायक हो, शिशु माँ के स्तन से गहरा जुड़ाव कर पाए और उसे भरपूर दूध मिल पाए। आज हम स्तनपान कराने की क्रॉस क्रेडल स्थिति के बारे में सीखेंगे। ये स्थिति शिशु के शरीर पर पूरा नियंत्रण रखने के लिए, माँ के स्तन को सही आकार में पकड़ने के लिए और शिशु का स्तन से गहरे जुड़ाव के लिए सबसे बेहतरीन स्थिति है। स्तनपान कराने से पहले माँ को अपने हाथों को अच्छी तरह से धोकर सुखाना चाहिए। फिर उसे एक गिलास उबालकर ठंडा किया हुआ पानी पीना चाहिए। स्तनपान कराने वाली माओ के स्तनों में आमतौर पर 750 से 850 मिलीलीटर दूध बनता है, इसलिए उन्हें रोज ज्यादा पानी पीने की जरूरत होती है। अब सीखते हैं माँ के बैठने की सही स्थिति। माँ को फर्श या पलंग पर पालथी मारकर बैठना चाहिए या फिर कुर्सी पर बैठकर अपने दोनों पैरों को फर्श पर सपाट रखना चाहिए। अगर कुर्सी बहुत ऊंची होने की वजह से माँ के पैर फर्श तक नहीं पहुंच पा रहे हो, तब वो अपने पैरों को फर्श पर रखे छोटे स्टूल या तकिए पर रख सकती है। जब माँ बैठे तब उसे ये पक्का करना चाहिए कि उसकी पीठ सीधी हो ताकि उसे पीठ दर्द ना हो, उसके कंधे ऊपर उठाए हुए या झुके हुए ना हो और वो ये आरामदायक स्थिति स्तनपान समाप्त होने तक कायम रखे। अब माँ को वो स्तन बाहर निकालना चाहिए जिससे वो अपने शिशु को स्तनपान कराना चाहती है। उसे पक्का करना चाहिए कि उसके स्तन पर ब्रा या ब्लाउज का दबाव न पड़े। सही तरह से बैठने के बाद शिशु को माँ के पास लाएं। माँ को अपने शिशु का सर उस हाथ से पकड़ना चाहिए जो स्तनपान कराने वाले स्तन की दूसरी तरफ हो। माँ के उसी हाथ की बगल के अंदर शिशु के पैरों को रखें।
इस चित्र में माँ उसके शिशु को अपने दाहिने स्तन से दूध पिलाएगी, इसलिए शिशु के पैर माँ की बाईं बगल के अंदर रखे हुए हैं। माँ ने अपने बाएँ हाथ के अंगूठे और उंगलियों से अपने शिशु के सर के निचले हिस्से को पकड़ा हुआ है। अगर माँ शिशु को पकड़ने में मदद चाहती है तो वो शिशु के नीचे अपनी गोद में तकिया रख सकती है। याद रहे, माँ को नीचे झुककर अपना स्तन शिशु की ओर कभी नहीं लाना चाहिए। ऐसा करने पर उसे पीठ दर्द हो सकता है। माँ को अपनी पीठ हमेशा सीधी रखनी चाहिए और शिशु को ऊपर उठाकर स्तन तक ले आना चाहिए। अब सीखते हैं माँ के अंगूठे और उंगलियों को रखने की सही स्थिति। माँ का अंगूठा शिशु के एक कान के पीछे और बाकी उंगलियाँ शिशु के दूसरे कान के पीछे होनी चाहिए। उसे अपनी उंगलियों को शिशु के कानों के पीछे से हटाकर शिशु की गर्दन पर नहीं लाना चाहिए। माँ की कलाई शिशु के कंधों के बीच होनी चाहिए। माँ को अपने हाथ से शिशु के सर पर पीछे से दबाव नहीं डालना चाहिए। इससे स्तनपान के दौरान शिशु को आराम मिलेगा। अब सीखते हैं शिशु के शरीर को रखने की सही स्थिति। माँ के शरीर पर शिशु के पेट से हल्का सा दबाव पड़ना चाहिए। दोनों के शरीर के बीच की दूरी कम करने से शिशु को स्तन तक पहुँचने में कम ताकत लगेगी और स्तन से गहरा जुड़ाव शिशु के लिए आसान हो जाएगा। इसके बाद दूसरी जरूरी बात है शिशु का पूरा शरीर एक सीधी रेखा में होना। जब हम खाना खाते हैं, हमारा सर, गला और शरीर एक सीधी रेखा में होते हैं। लेकिन स्तनपान के समय माएँ अक्सर शिशु को उसकी पीठ पर लिटाकर उसके सर को स्तन की तरफ मोड़ती है। इससे स्तनपान शिशु के लिए मुश्किल हो जाएगा। स्तनपान के समय शिशु का सिर, गर्दन और शरीर हमेशा एक सीधी रेखा में होने चाहिए। इससे शिशु के लिए दूध निगलना आसान हो जाएगा। अब हम शिशु के शरीर की स्थिति के बारे में तीसरी जरूरी बात सीखेंगे। माँ को उसके शिशु के पूरे शरीर को सहारा देना चाहिए। ऐसा न करने पर शिशु को स्तन से गहराई से जुड़ने में बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। अब देखते हैं शिशु के नाक और ठुड्डी की स्थिति। शिशु का नाक और माँ का nipple एक सीधी रेखा में होने चाहिए और उसकी ठुड्डी स्तन के बहुत पास आगे की तरफ होनी चाहिए। इससे शिशु का स्तन से जुड़ते समय एरियोला का निचला हिस्सा अपने मुँह में लेना पक्का हो जाएगा, जिसकी वजह से शिशु अपने निचले जबड़े से भरपूर दूध पी पाएगा।
कृपया ध्यान दें, nipple के आसपास के गहरे रंग वाले भाग को एरियोला कहते हैं। अब शिशु के शरीर को सही स्थिति में रखने के बाद चलिए सीखते हैं स्तन को कैसे पकड़े। अपने दूसरे हाथ की उंगलियों से माँ को अपने स्तन को नीचे से यू आकार में पकड़ना चाहिए। इस चित्र में माँ अपने दाहिने हाथ से अपने दाहिने स्तन को पकड़ेगी। अंगूठे और उंगलियों की सही स्थिति समझने के लिए कल्पना करें कि माँ के दाहिने स्तन पर एक घड़ी है जिसके बीचों बीच nipple है। माँ को अपना दाहिना अंगूठा इस घड़ी के नौ नंबर की जगह पर रखना चाहिए और उसे अपने अंगूठे के बाजू वाली दो उंगलियों को तीन नंबर की जगह पर रखना चाहिए। माँ की उंगलियों और शिशु के होठों की दिशा हमेशा एक समान होनी चाहिए। ऐसा क्यों? एक आसान उदाहरण की मदद से समझते हैं। जब हम वड़ा पाव या बर्गर खाते हैं, हमारे होठ आड़े खुलते हैं। हम वड़ा पाव या बर्गर को आड़ा पकड़ते हैं ताकि बड़ा निवाला खा सके। यहाँ हमारे होठों और उंगलियों की दिशा एक समान है। अगर हम वड़ा पाव या बर्गर को लंब रूप से पकड़ेंगे, तब हम उसका बड़ा निवाला नहीं खा पाएँगे। अब शिशु के होठों की दिशा पर ध्यान दें। उसके होंठ लंब रूप से खुले हैं, इसलिए माँ की उंगलियों को भी स्तन पर लंब रूप से रखना जरूरी है। इससे शिशु को एरियोला का निचला हिस्सा मुँह के अंदर लेने में मदद मिलेगी। शिशु के होठों की दिशा में होने के अलावा माँ की उंगलियाँ और अंगूठा हमेशा nipple से तीन उंगलियों की दूरी पर होने चाहिए। वड़ा पाव या बर्गर खाते समय अगर हम उसे बहुत पास पकड़ेंगे तो हमारी उंगलियाँ बीच में होने की वजह से हम बड़ा निवाला नहीं खा पाएँगे। अगर हम उसे बहुत दूर पकड़ेंगे तो उसका आकार हमारे मुँह में जाने के लिए सही नहीं होगा। इसलिए हम उसे सही दूरी पर पकड़ते हैं ताकि बड़ा निवाला खा सके। उसी तरह शिशु के लिए स्तन को nipple से तीन उंगलियों की दूरी पर पकड़ना सही है, जैसा कि इस चित्र में दिखाया गया है। इस दूरी को रखने के कई फायदे हैं। इससे माँ की उंगलियाँ शिशु को एरियोला का बड़ा हिस्सा मुँह में लेने से नहीं रोकेगी। माँ सिर्फ nipple को नहीं दबाएगी, जिससे बहुत कम दूध मिलता है। माँ एरियोला के नीचे वाली बड़ी दुग्ध नलिकाओं को दबाएगी, जिससे ज्यादा दूध निकलेगा और स्तन का आकार सही बनेगा, जिससे शिशु को स्तन से गहरा जुड़ाव करने में मदद मिलेगी। माँ का अंगूठा nipple से तीन उंगलियों की दूरी पर स्तन के उस तरफ होना चाहिए जहाँ शिशु का नाक है।
और माँ की दो उंगलियाँ nipple से तीन उंगलियों की दूरी पर स्तन के उस तरफ़ होनी चाहिए, जहाँ शिशु की ठुड्डी है। अब फिर से वड़ा पाव या बर्गर के उदाहरण पर जाते हैं। वड़ा पाव या बर्गर को सही तरह से पकड़ने के बाद हम उसे हमेशा दबाते हैं ताकि बड़ा निवाला खा सके। उसी तरह माँ को अपने स्तन को नीचे से यू आकार में पकड़कर हल्के से दबाना चाहिए। इससे शिशु को स्तन का बड़ा हिस्सा मुँह में लेने में मदद मिलेगी। पर याद रहे, माँ को अपने स्तन को वी आकार में नहीं दबाना चाहिए। वी आकार के दबाव से माँ को दर्द होगा और शिशु को सिर्फ़ nipple से कम दूध मिलेगा। ध्यान रहे कि अंगूठे और उंगलियों से स्तन पर बराबर का दबाव पड़े। ऐसा न करने पर nipple दाईं या बाईं ओर चला जाएगा, जिसकी वजह से शिशु का स्तन से गहरा जुड़ाव नहीं हो पाएगा। याद रहे, स्तन को दबाकर शिशु की तरफ़ ना लाएँ। हमेशा शिशु को स्तन की तरफ़ लेकर जाएँ। अब शिशु क्रॉस क्रेडल स्थिति में है और स्तनपान के लिए स्तन से जुड़ने तैयार है। स्तन से गहराई से जुड़ने की सही तकनीक इसी श्रृंखला के दूसरे ट्यूटोरियल में समझाई गई है। शिशु का स्तन से गहरा जुड़ाव होने के बाद और अगर स्तन ज़्यादा भारी न हो तो माँ को अपने हाथ से अपने स्तन को छोड़कर उस हाथ को शिशु के नीचे रखकर शिशु को सहारा देना चाहिए। इस स्थिति में माँ को अपने दोनों हाथों को अपने शरीर के बहुत करीब रखना चाहिए। इससे माँ को स्तनपान कराते समय आराम मिलेगा। यहाँ पर ये ट्यूटोरियल समाप्त होता है। आईआईटी बॉम्बे से मैं आहार विशेषज्ञ तस्नीम शेख, एनिमेटर शीतल जोशी के साथ आपसे विदा लेती हूँ। हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद।
स्तनपान कराने के लिए मुँह की पकड़ पर spoken tutorial में आपका स्वागत है। इस ट्यूटोरियल में हम शिशु के स्तन से गहरे जुड़ाव के लिए मुँह की पकड़ के बारे में सीखेंगे और जानेंगे कि स्तनपान कितनी बार कराया जाए। शुरू करने से पहले ध्यान दें कि एक असरदार स्तनपान के लिए मुँह की पकड़ बहुत ज़रूरी है। शिशु के मुँह का स्तन से गलत जुड़ाव होने की वजह से सिर्फ़ nipple से स्तनपान होगा। इससे शिशु को बहुत कम दूध मिलेगा, जबकि स्तन के एरियोला के निचले हिस्से से गहरे जुड़ाव से शिशु को काफ़ी दूध मिलेगा।
ध्यान दें कि एरियोला nipple के आसपास का काला भाग है। आइए शुरू करते हैं। स्तनपान शुरू करने के लिए माँ को अपने शिशु को सही तरह से पकड़ना चाहिए। ये सभी पकड़ विस्तार से इसी श्रृंखला के बाकी ट्यूटोरियल्स में बताए गए हैं। इस ट्यूटोरियल को क्रॉस क्रेडल पकड़ के ज़रिए समझाया जाएगा। याद रहे, शिशु के मुँह की सही पकड़ और सफल स्तनपान के लिए ज़रूरी है कि उसे सही तरह से पकड़ा जाए। इस चित्र में माँ ने शिशु को क्रॉस क्रेडल पकड़ में सही तरह से पकड़ा हुआ है और शिशु भी स्तन से जुड़ने के लिए तैयार है। जुड़ने से पहले ज़रूरी है कि शिशु अपना मुँह पूरी तरह खोले, जैसे उबासी लेते वक्त। क्यों? आइए समझते हैं एक वड़ा पाव या बर्गर खाते हुए उम्र में बड़े इंसान को देखकर। हम वड़ा पाव या बर्गर खाने के लिए अपना पूरा मुँह खोलते हैं। उसी तरह पूरा मुँह खुला हुआ शिशु अपने मुँह में स्तन का बड़ा सा हिस्सा ले पाएगा। शिशु को उकसाएँ कि वह अपना पूरा मुँह खोले और इसके लिए माँ अपने nipple को शिशु के ऊपरी होठ पर हल्के से छुए जब तक कि शिशु अपना मुँह पूरा ना खोले। धीरज रखें, शिशु के पूरा मुँह खोलने में कभी-कभी कुछ पल लगते हैं और कभी दो मिनट। याद रहे, स्तनपान की किसी भी स्थिति में स्तन को पकड़ते हुई माँ की उंगलियाँ और अंगूठा हमेशा शिशु के होठों के एकदम सामने होना चाहिए। जब शिशु अपना मुँह पूरी तरह खोलेगी तो उसके निचले होंठ को एरियोला के निचले हिस्से को छूना चाहिए और nipple की दिशा उसके मुँह के ऊपरी तरफ़ होनी चाहिए, ना कि उसके मुँह के बीच में। अब इस वक्त माँ को चाहिए कि वो जल्दी से अपना स्तन शिशु के मुँह में डाल दे। पहले हल्के हाथ से शिशु के सिर को पीछे खींचते हुए उसकी ठोड़ी को अपने स्तन से लगवाएँ। उसे अपनी पीठ को ना ही झुकाना चाहिए और ना ही अपना स्तन शिशु के मुँह में धकेलना चाहिए। हल्के हाथ से शिशु के कंधों को पीछे से उठाते हुए अपने स्तन पर लाएँ। मुँह की पकड़ में सबसे ज़रूरी बात यह है कि एरियोला का निचला हिस्सा शिशु के मुँह में होना चाहिए। इससे nipple शिशु के मुँह के अंदर आरामदायक जगह पर पहुंचेगा। शिशु को अपनी जीभ से उसके निचले होंठ के सामने वाले एरियोला के भाग को दबाना चाहिए। इससे दूध की बड़ी वाली नलियाँ दबेंगी और ज़्यादा दूध निकलेगा। अगली जांचने वाली बात यह है कि शिशु का स्तन से गहरा जुड़ाव है या नहीं। गहरे जुड़ाव के लिए माँ को बताई गई बातों पर ध्यान देना चाहिए। क्या शिशु का मुँह पूरा खुला है? क्या एरियोला का भाग शिशु के ऊपरी होंठ के पास ज़्यादा दिखता है और निचले होंठ के पास कम?
क्या शिशु की ठोड़ी माँ के स्तन में गड़ी हुई है? दूध निकलते समय क्या उसका जबड़ा पूरी तरह नीचे जाता है? और क्या उसका निचला होंठ बाहर की तरफ मुड़ा हुआ है? हालांकि अच्छे से जुड़े हुए शिशु का निचला होंठ अधिकतर माँ के स्तन में छिप जाता है। ऐसे में अपने स्तन को शिशु के निचले होंठ के पास हल्के से दबाकर देखिए कि क्या उसका निचला होंठ बाहर की तरफ मुड़ा हुआ है। अब शिशु की नाक देखिए। अगर उसकी नाक माँ के स्तन में गड़ी है तो माँ हल्के से शिशु का सर पीछे खींचे ताकि उसकी ठोड़ी और ज्यादा माँ के स्तन में गड़ पाए और शिशु की नाक और माथा माँ के स्तन से दूर रहे। ऐसा करने से शिशु स्तन से गहरे से जुड़ेगा। शिशु का पूरा चेहरा पीछे न खींचे, इससे nipple से स्तनपान होगा। याद रखें, स्तनपान माँ के लिए आरामदायक होना चाहिए। उसे अपने nipple पर चुभन, खिंचाव या दर्द महसूस नहीं होनी चाहिए। स्तनपान माँ के लिए दर्द भरा हो तो इसका मतलब शिशु स्तन से ठीक से नहीं जुड़ा है। देखते हैं स्तन से ठीक से न जुड़ने की कुछ आम वजह। कई माएँ एरियोला को दबाकर सिर्फ nipple को ही शिशु के मुंह के बीच में रखती हैं। देखिए, इस शिशु का मुंह पूरा नहीं खुला है, वह सिर्फ nipple से ही जुड़ पाएगा। यहाँ पर एरियोला शिशु के ऊपरी और निचले होंठ के पास एक समान दिख रहा है। शिशु की ठोड़ी स्तन से दूर है। शिशु जल्दी जल्दी लगातार दूध निगल रहा है। nipple चूसते हुए उसके गालों में गड्ढे पड़ रहे हैं। दूध निगलते हुए उसका जबड़ा पूरी तरह नीचे नहीं जा रहा है और nipple शिशु के मुंह के सख्त भाग से दबेगा और चुभेगा भी। इससे माँ को दर्द होगा और nipple को चोट भी पहुंचेगी। और nipple से जुड़ने पर शिशु को एरियोला के नीचे वाली दूध की बड़ी नलियों से दूध नहीं मिलेगा, इसीलिए शिशु को जरूरत के मुताबिक दूध नहीं मिलता। अगर शिशु सिर्फ nipple से पीता है तो माँ को एक साफ उंगली शिशु के मुंह के कोने से अंदर डालनी चाहिए और शिशु की nipple पर पकड़ छुड़ानी चाहिए और फिर से शिशु को उसी स्तन पर अच्छे से जोड़ना चाहिए।
सही जुड़ाव होने पर माँ को शिशु को आगे का और पीछे का दूध जरूर देना चाहिए। आगे का दूध स्तन के आगे होता है और पानी की तरह हल्का होता है। ये पानी और प्रोटीन से बनता है। ये शिशु के बढ़ने और तंदुरुस्त बनने के लिए जरूरी है। पीछे का दूध गाढ़ा होता है और स्तन के पिछले भाग में होता है। ये अधिकतर चर्बी से बना होता है और शिशु के बुद्धि के विकास और वजन बढ़ाने के लिए जरूरी होता है। शिशु को आगे और पीछे का दूध मिलने के लिए माँ को पहले एक स्तन से पिलाकर और उसे खाली करके ही दूसरे स्तन से पिलाना चाहिए। स्तन के पूरी तरह खाली होने की जांच के लिए माँ को अपने हाथ से उसी स्तन का दूध खुद निकालने की कोशिश करनी चाहिए। अगर पानी वाला हल्का दूध बाहर आए या फिर काफी सारा गाढ़ा दूध बाहर आए, तब माँ को शिशु को दोबारा से स्तन से जोड़ना चाहिए। हाथ से निकाले जाने पर जब पीछे वाले गाढ़े दूध की कुछ बूंदें निकलें तो इसका मतलब माँ ने शिशु को उस स्तन से पूरा दूध पिला दिया है। पर दूसरे स्तन से पिलाने से पहले माँ को शिशु को अपनी गोद में बिठाकर हल्के से उसका शरीर आगे झुकाना चाहिए और फिर उसका जबड़ा अपने हाथ में पकड़कर उसे डकार दिलानी चाहिए। शिशु को दो से तीन मिनट में डकार आनी चाहिए। अगर पाँच मिनट तक डकार ना हो तो इसका मतलब है कि शिशु स्तन से अच्छे से जुड़ा था और स्तनपान के समय शिशु ने पेट में ज्यादा हवा नहीं ली है। अब माँ अपना दूसरा स्तन शिशु को दे सकती है, पर अगर शिशु का पेट भरा हो तो दूसरे स्तन से पिलाने की जरूरत नहीं होगी। लेकिन माँ को स्तनपान के लिए शिशु को दोनों स्तन देने चाहिए। पहले एक खाली करके फिर दूसरे स्तन से पिलाना चाहिए। अगर स्तनपान करते हुए शिशु सो जाए तो माँ को उसके पैरों के तलवों को हल्के से छूकर जगाना चाहिए या फिर उसकी पीठ पर गुदगुदी करके या फिर शिशु को डकार दिलवाने वाली स्थिति में बिठाकर। सही तकनीक के साथ साथ जरूरी है कि कई बार स्तनपान कराया जाए।
माँ को 24 घंटों में कम से कम 12 बार शिशु को स्तनपान कराना चाहिए, जिसमें से रात को स्तनपान कम से कम दो से तीन बार होना चाहिए। स्तनपान कराने के लिए माँ को शिशु के भूखे होने के संकेतों को समझना चाहिए, जैसे हिलना, मुंह खोलना, सर को घुमाना, हाथ को मुंह में ले जाना, उंगलियां चूसना और अंगड़ाई लेना। अगर शिशु दूध के लिए रोने लगे तो इसका मतलब देर हो चुकी है। याद रहे, शिशु दो हफ्ते, छह हफ्तों और तीन महीनों के दौरान तेजी से बढ़ता है और उसे ज्यादा दूध चाहिए होगा। कई बार स्तनपान कराने से माँ का दूध भी बढ़ेगा, इसलिए माँ को बढ़ते हुए शिशु को कई बार दूध पिलाना चाहिए। याद रखें, पहले छह महीनों के लिए माँ का दूध ही शिशु के लिए सबसे पौष्टिक आहार है और सही जुड़ाव असरदार स्तनपान के लिए जरूरी है। यह ट्यूटोरियल यहीं समाप्त होता है। आईआईटी बॉम्बे से मैं बेला टोनी आपसे विदा लेती हूँ। हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद।